नमस्कार, मैं रुपेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल पर। छत्तीसगढ़ बिजली विभाग से एडमिट कार्ड जारी हो गया है। जेई डाटा एंट्री ऑपरेटर का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। इस प्रकार आपको screen के सामने दिखाई दे रहा होगा जेई डाटा एंट्री ऑपरेटर का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, इस वीडियो को देखते रहें। यहाँ पर गूगल के सामने आपको सर्च करना है, सर्च के करना है, क्या लिखना है, CSPDCL है ना, यहाँ पर आपको सर्च करना है और यहाँ नीचे जो दिखाई दे रहा है recruitment इन छत्तीसगढ़, आपको वहाँ क्लिक करना है। ओके, जैसे ही आप recruitment इन छत्तीसगढ़ पर क्लिक करोगे एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा आपके सामने। चलिए देखते हैं, यहाँ पर Chhattisgarh state power holding company limited है ना, यहाँ आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर या जेई का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो आपके सामने यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा click here to download admit card, यहाँ आपको क्लिक करना है और डाटा एंट्री ऑपरेटर का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। और यह अगर जूनियर इंजीनियर का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ click here to download admit card लिखा है, वहाँ जाके आप क्लिक करोगे। देखिए इसके बाद आपको करना क्या होगा आप मैं बताता हूँ। यहाँ पर यूज़र आईडी लिखा होगा, ठीक है, यहाँ पर यूज़र आईडी डाल लेना होगा और पासवर्ड डाल लेना होगा और यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है उसको डाल डाल लेना है और उसके बाद लॉगिन में क्लिक कर देना है। इसके बाद नया ओपन खुल जाएगा, न्यू पेज आ जाएगा। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो एक नया पेज खुलकर आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ क्लिक हो जाए उसके बाद इस तरह का आपको पेज ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ एडमिट कार्ड लिखा है, यहाँ देखो CSPHCL five पाँच जनवरी से चौदह जनवरी दो हज़ार बाईस तक डाटा एंट्री ऑपरेटर का एग्जाम होना है। यहाँ पर आपको इस तरह दिखाई देगा। तो इसी तरह आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।